दोस्तों टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की शुरुआत जून में होगी, जिसकी तैयारी अपने उरूज पर है। बता दें वेस्टइंडीज और अमेरिका की मेजबानी में होने जा रहे। लेकिन दिलचस्प बात यह है, इस टूर्नामेंट के बाद टीम इंडिया के मुख्य कोच के रूप में बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। दरअसल, वनडे विश्व कप 2023 के बाद टीम इंडिया के मुख्य कोच rahul dravid का अनुबंध यानी कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाया गया था। रिकॉर्ड के हिसाब से वह नवंबर 2021 से टीम इंडिया के मुख्य कोच के पद पर बने हैं। पर एक कदम आगे चलते हुए BCCI ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले ही अपने नए Head coach की खोज का प्लान तैयार कर लिया है। बता दें, बोर्ड जल्द ही Head coach के पद के लिए आवेदन के लिए विज्ञापन रिलीज करेगा। और इसी मुद्दे पर BCCI के सचिव जय शाह ने गुरुवार को यह भी बताया कि मौजूदा Head coach rahul dravid के पास भी फिर से इस पद के लिए आवेदन करने का मौका होगा। इसके साथ बोर्ड विदेशी कोच का विकल्प भी खुला रखेगा। दरअसल जय शाह के हवाले से एक रिपोर्ट में लिखा कि राहुल का कार्यकाल जून में खत्म हो जाएगा। अगर वह चाहते हैं तो फिर से आवेदन कर सकते हैं। तो वहीं बॉलिंग कोच और फील्डिंग कोच का फैसला मुख्य कोच के बाद होगा। उन्होंने आगे यह भी कहा कि बोर्ड को किसी विदेशी को कोच पद देने में भी कोई परेशानी नहीं है। उन्होंने कहा, हम यह नहीं बता सकते कि नया कोच भारत का होगा या विदेश का, क्योंकि यह फैसला पूरी तरह सीएसी यानी क्रिकेट सलाहकार समिति का ही होगा। इसके साथ ही BCCI सचिव ने यह भी इशारा दे दिया कि वह अलग-अलग फॉर्मेट के लिए अलग कोच नहीं रखना चाहता। इंग्लैंड और पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड ने यह फॉर्मूला अपनाया है, लेकिन जय शाह ने इस पूरे मामले को सीएसी के विवेक पर छोड़ दिया। उन्होंने कहा, यह फैसला सीएसी का ही है। टीम में virat kohli, रोहित शर्मा, ऋषभ पंत और कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि तीनों फॉर्मेट में खेलते हैं। भारत में पहले भी ऐसा कभी नहीं हुआ कि हर फॉर्मेट के लिए अलग कोच का चयन हो। जय शाह ने बताया कि नया कोच तीन साल पद संभालेंगे। rahul dravid का कार्यकाल जून 2024 तक है, जुलाई 2024 से अपनी जिम्मेदारी संभालेंगे। नए कोच का कार्यकाल जून 2027 तक रहेगा। ऐसे में बहुत संभावना है कि उनका कार्यकाल उस साल होने वाले वनडे वर्ल्ड कप तक बढ़ा दिया जाएगा। पर क्रिकेट जगत में सुर्खियां इस बात की भी कि मुख्य कोच के लिए वीवीएस लक्ष्मण, वीरेंद्र सहवाग और अनिल कुंबले भी इस रेस में हिस्सा लेने को तैयार हैं। लेकिन अगर rahul dravid ने फिर मुख्य कोच बनने के लिए आवेदन दिया तो बता दें वीवीएस लक्ष्मण, वीरेंद्र सहवाग और अनिल कुंबले के लिए रास्ता और मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि rahul dravid के नेतृत्व में टीम को अपना हुनर दिखाने और नए खिलाड़ियों को मौके देने में कोई कसार नहीं छोड़ी है, जिसके रिजल्ट भी देश को मिले हैं। लेकिन अभी भी होने वाले मुख्य कोच की तस्वीर साफ नहीं हुई है। ऐसे में किसकी किस्मत चमकती है, ये तो जुलाई में पता चल ही जाएगा।